हेलो फ्रेंड, सिंघाड़ा के फ़ायदे जानकर आप भी चौंक जाओगे, क्योंकि सिंघाड़ा हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। सिंघाड़ा शरीर को ऊर्जा देता है, इसलिए इसे व्रत में खाने की सलाह दी जाती है। इसमें आयोडीन भी पाया जाता है, जो गले संबंधी रोगों से रक्षा करता है। सर्दियों में सिंघाड़ा खूब मिलता है, इसे कच्चा या उबाल कर या फिर आप इसका हलवा भी बनाकर खा सकते हैं। सिंघाड़ा ये एक गुणों की खान है। इसमें कई पौष्टिक तत्व मौजूद होते हैं जो आपकी कई बीमारियों से रक्षा करते हैं। खासकर दिल की बीमारियों के लिए यह रामबाण औषधि है। साथ ही गले में खराश, थकावट, सूजन और भी कई समस्याओं के लिए ये फ़ायदेमंद है। तो आइए जानते हैं इसके अन्य फ़ायदे के बारे में। सिंघाड़ा अस्थमा के मरीजों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। सिंघाड़े को नियमित रूप से खाने से सांस संबंधी समस्याएँ भी राहत मिलती हैं। सिंघाड़ा बवासीर जैसी मुश्किल समस्याओं से भी हमें निजात दिलाता है। इसके अलावा फटी एड़ियाँ भी ठीक हो जाती हैं। इसके अलावा शरीर में किसी भी स्थान पर दर्द या फिर सूजन होने पर इसका लेप बनाकर लगाने से बहुत ही फ़ायदा होता है। इसमें कैल्शियम भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसे खाने से हड्डियाँ और दांत दोनों मजबूत रहते हैं। साथ ही यह आँखों के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। प्रेगनेंसी में भी सिंघाड़ा खाने से माँ और बच्चे दोनों के लिए स्वस्थ रहता है, स्वस्थ रखता है। इससे गर्भपात का खतरा भी नहीं रहता है। इसके अलावा सिंघाड़ा खाने से पीरियड की समस्या भी ठीक होती है। सिंघाड़ा शरीर को ऊर्जा देता है, इसलिए इसे व्रत के खाने में भी शामिल किया जाता है। इसमें आयोडीन भी पाया जाता है, जो गले संबंधी रोगों से रक्षा करता है और थायराइड ग्रंथि को सुचारू रूप से कम करने के लिए प्रेरित करता है। यदि आप हृदय या रक्तचाप जैसी समस्याओं से बचना चाहते हैं तो सिंघाड़ा ज़रूर खाइए। सिंघाड़े का आटा रक्तचाप कम करता है। इसमें पोटेशियम होने के कारण यह दिल की धड़कन को सामान्य करने में मदद करता है। सिंघाड़ा हार्ट के लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद है, स्ट्रेस को कम करता है, वज़न घटाने में ये हमें हमारी मदद करता है। ये कैंसर जैसे खतरा से भी हमें बचाता है। इसमें कैलोरी की मात्रा कम होती है और फाइबर की मात्रा ज़्यादा। ऐसे में ये वज़न घटाने के लिए बहुत ही अच्छा स्रोत है। तो ये थी हमारी आज की जानकारी। हमारी जानकारी आपको कैसी लगी? वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं आपके साथ एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय।